हारु फीक्स सैमसंग M01S डिस्प्ले नॉट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सवागर अब सभी का तिक राच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस पर अपना जो पर अच्छे से जो है नहीं हो रहा है तो आपको कैसे फिक्स करना होगा मैं आपको दोस्तों कुछ सॉलुशन बताऊंगा इसके रिगार्डिंग पर ठीक है आपका प्रॉब्लम दोस्तों यहाँ पर सॉल्फ हो सकते है अगर यह सोफ्वेर के रिलेटेड कोई भी प्रॉब तो यह दोस्तों एक हाड़वेर का एश्यू है तो आपको सिंप्ली टेग्निशन के पास जाके फिक्स करना होता है ठीक है लेकिन दोस्तों यहाँ पर मान लिजिए आपका स्क्रीन पे कोई भी डेमेज नहीं है फिर भी आपको इस तरीके का प्रॉब्लम आ रहा है तो आप आपको कुछ सॉलिशन से आपे फॉलो कर लेना है उसके बाद भी दोस्तों हाड़वेर का एश्यू हो सकते हैं ठीक है तो जानने के लिए आपको वीडियो पुरा देखना है और वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकुन को क् पाना चाते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लिम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं चले दोस्तों आज कि इस वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले यहाँ पे आपको करना क्य हिगए हुआ हुआ है तो उनको आपार रिमूफ करके देखें ठें टिर्स तो उन सबको आप मिलिव करके आपने स्क्रीन से और इसक्रीन को थोड़ाँ साफ़ करके दंक्यार अगर लut अगर लग जाते हैं तो भी आपको प्राप्लेम होھ सकते ठेक हो scrIEn को अच्छे कप्र से एक बी मेर साफ करके देखे उसके बार दोस्तों check करें रिश्टार्ट करके की आपका problem solve ओआ है या नहीं हुआ है कई बार को कई case में यही reasons रहे यह दिस्ट में basic reasonable is ऑप basic solutions Danielle काम हो जाते आप यह सबसे पहले करके के डेखे solve हो जाते है problem ठीक है अगर problem solve नहीं हो रहा है तो दोस्तो आप जाएए setting पर अपना storage check करें ठीक है अगर आपका storage completely consume हो चुका है storage full है तो storage को 40% या 30% आप free आप करें storage clean up करने के बाद दोस्तो applications check किजिए अगर कोई भी bad application से जैसे की application यहाँ पर कोई भी unknown website से install किया हुआ application तो उनको भी आप delete करें अगर बहुत सारे applications है तो उनको भी आप delete करें अगर unused है तो थोड़ा सा mobile को free आप करके देखिए ठीक है कई वर दोस्तों क्या होते है mobile lag करते है full हो जाने के बाद तो हमें लगते है यहाँ पर display याडिफिर touch का issue है ठीक है लेकिन ऐसा नहीं होते वो lagging का issue होते और hang होने के वज़े से इसा problem होते तो आप एक बार जरूर यह try करके देखिए अगर इससे काम बन जाता है तो ठीक है अगर इससे भी दोस्तों problem आ रहा है तो दोस्तों about phone पर जाके आपको built number यहाँ पर मिल जाएगा ठीक है software information के अंदर पर तो built number पर आपको 7 बार click करना है उसके बाद mobile pattern आपको भर देना है और यह developer enabled हो चुका है ठीक है अभी developer option कहा पर है हमें वो search करना है तो last पर हापको मिल जाएगा तो उसमें जाए enable होना चाहिए आपका developer option तो यहाँ पर हमें search करना है pointer location तो चलिए थोरा सा नीचे जाके search करते pointer location ओके तो यहाँ पर है अभी दोस्तों आपको क्या करना है screen पर आप slide करके देखे अगर touch आपका काम नहीं करते तो touch यहाँ पर stop हो जाएगा और continue नीचे से होगा यह running पर नहीं होगा अगर आपका touch इसी बीच में problem करते तो touch जो है इस तरह के से यहाँ पर remove होके दुबारा से new touch करना सुरू हो जाएगा ठीक है तो आपको पता लग जाएगा कि इस area में आपका screen पर touch problem है ठीक है यह touch issue है या फिर क्या problem है आपको यही से पता लग जाएगा अगर आपका यहाँ पर touch का issue आ जाते तो touch काफी जादा means होगा तो आप क्या कर सकते हैं touch को change भी कर सकते हैं फिर डिस्पले चेक करवा सकते हैं किसी भी technician के पास जाके ठीक है तो इस तरह के से भी दोस्तों कई बार हम check कर सकते हैं सारी साथ दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है software update करना है software update करने से दोस्तों आपके mobile पर काफी जारा improvement हो जाते हैं जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ भी है that stability of camera has been improved software update can include but it's not limited to device stability movement, bugs fixes ठीक है, bugs fix हो जाएगा और आपको features मिलेगा तो future improvement to perform ठीक है, तो आपके device में और भी ज़्यादा यहाँ पर performance अच्छा होने के लिए आपको software update दिया जाते हैं software को update करें और उसके बाद check करके देखें, दोस्तों इससे काफी आपको फाइदा होगा और आपका problems भी यहाँ पर solved हो जाएगा, ठीक है, तो इस तरीके से आप अपने problem को fix कर सकते, by any chance अगर problem solve ना हो, तो जाके ही आप अपने mobile को factory reset करें उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है general management पर जाना है reset पर क्लिक करना है और factory data reset पर क्लिक करते हुए आपको reset पर डबाके mobile password भर देना है और reset कर देना है ठीक है, अगर उसके बाद भी same problem ही है तो आप किसी भी technician के पास या फिर service इंट्री पास जाके fix कर सकते है wiring का issue हो सकते है मा रबोट प्रॉब्लम हो सकते है display खराब हो गया होगा ठीक है, कुछ भी problem यहाँ पर हो सकते है तो वो check करने के बाद यह आपको पता चलेगा ठीक है, उनके पास एक meter होते है उससे check करते है तो उससे ही पता चलेगा तो इस तरह के से दोस्तो डिस्प्ले screen touch problem हमें fix करना होते है उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसने होगा thanks for watching